Hello guys welcome to my YouTube channel. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है gell Mann nishijima रिलेशन। इस वीडियो में हम gell Mann nishijima रिलेशन के साथ साथ हम लोग जो है hypercharge के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। देखिए, gell Mann nishijima रिलेशन या फिर कहीं पे gell Mann nishijima स्कीम करके आ जाता है। तो इसके अंदर आपका क्या था, gell-Mann ने जो है रिलेशन दिया था आपका बेरियन नंबर के बीच में, आइसोस्पिन के थर्ड कंपोनेंट के बीच में, स्ट्रेंजनेस के बीच में और इलेक्ट्रिक चार्ज के बीच में। और इस रिलेशन के अकॉर्डिंग आपका जो इलेक्ट्रिक चार्ज था वो इक्वल वो था I three plus B plus S upon two के बराबर। I three यहाँ पे क्या है आपका आइसोस्पिन का थर्ड कंपोनेंट, बी यहाँ पे आपका बेरियन नंबर हो गया, एस यहाँ पे आपका क्या हो गया, स्ट्रेंजनेस हो गया। बेरियन नंबर कैसे निकालते हैं, देखिए आपका जो हमने क्लासिफिकेशन पढ़ा था उसमें हमने फैमिलीज करके अलग अलग क्लासीफाई करा था, mesons family, lepton family, baryon family. तो यहाँ पे बेरियन और लेप्टॉन्स को क्या है कुछ नंबर दिए गए। जैसे बेरियन नंबर जो है, जो बेरियन्स होंगे उसके जो पार्टिकल्स होंगे उसके लिए बेरियन नंबर वन होगा। इसी तरीके से जो लेप्टॉन है उसके जो पार्टिकल्स होंगे उसके लिए लेप्टॉन नंबर वन होगा। और जो आपका बेरियन्स है उसके एंटी पार्टिकल्स जो है हमारे पास उसके लिए जो बेरियन नंबर होगा वो माइनस वन होगा। और वहीं लेप्टॉन है, जो लेप्टॉन्स के एंटी पार्टिकल्स हैं उसके लिए आपका लेप्टॉन नंबर माइनस वन होगा। और इसी के साथ साथ जो भी आपके अगर बेरियन्स हैं तो बेरियन्स के लिए लेप्टॉन नंबर जीरो होगा, मीसॉन्स के लिए लेप्टॉन नंबर जीरो होगा। तो लेप्टॉन्स के अलावा बाकी सब के लिए आपका लेप्टॉन नंबर क्या हो गया, जीरो हो गया। इसी तरीके से बेरियन है, बेरियन के अलावा बाकी जो भी आपका लेप्टॉन्स, मीसॉन या हाइड्रो हाइड्रोन्स वगैरह जो भी थे उन सब के लिए आपका क्या होगा, बेरियन नंबर आपका जीरो होगा। स्ट्रेंजनेस है, कुछ पार्टिकल्स जो थे स्ट्रेंज बिहेव करते थे, जैसे आपका वो स्ट्रॉन्ग इंट्रैक्शन के थ्रू आपका क्रिएट हो रहे हैं लेकिन वो डीके आगे जाके वीक इंट्रैक्शन के थ्रू हो जाते थे। तो उस वजह से साइंटिस्ट ने एक नया क्वांटम नंबर यहाँ पे असाइन किया जिसको उन्होंने स्ट्रेंजनेस दिया। और उन्हीं को लेकर gell-Mann ने यहाँ पे जो है ये रिलेशन दिया हमारा Q equal to I three plus B plus S upon two. इस रिलेशन से कई बार आपसे सीधे डायरेक्ट रिलेशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है या आपसे स्ट्रेंजनेस निकालने को बोल दी जा सकती है या किसी और फॉर्म में यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है। देखिए हम सबसे पहले जो है यहाँ पे स्ट्रेंजनेस निकालने की यहाँ पे कोशिश करते हैं। जैसे मैं निकालती हूँ यहाँ पे कायोन्स की स्ट्रेंजनेस, ठीक है। कायोन्स क्या क्या होते हैं हमारे पास, एक के पॉजिटिव होता है, एक आपका जो होता है के जीरो होता है। के पॉजिटिव की अगर मैं बात करूँ तो के पॉजिटिव में क्यू है, क्यू के इसके लिए जो वैल्यू होती है वो वन होती है। यहाँ पे I three की वैल्यू हम बाद में देखते हैं, अभी निकालना सिखाती हूँ आपको। जो यहाँ पे बेरियन है ये मीसॉन्स है तो ये बेरियन नहीं है, इसके लिए आपका क्या होगा, ये जीरो होगा। और I three की वैल्यू हम यहाँ पे निकालते हैं। देखिए I three की वैल्यू कैसे निकालते हैं, जैसे ये क्या है आपका डबलेट है, तो डबलेट है तो इसके लिए क्या आएगा आपका two I plus one equal to क्या आ गया? ज़ीरो हो गया। Sorry two I plus one equal to यहाँ पे टू है क्योंकि ये डबलेट है। तो टू I equal to यहाँ पे आपका क्या आ गया? वन आ गया और I equal to क्या आ गया आपका यहाँ पे हाफ़ आ गया। आइसोस्पिन की थर्ड क्वांटिटी यानी कि I three की वैल्यू जो होगी यहाँ पे, वो क्या होती है माइनस आई से प्लस आई के बीच में। तो यहाँ पे हाफ़ है तो I three क्या आ सकता है? एक माइनस हाफ़ आ सकता है, दूसरा आपका प्लस हाफ़ आता है। तो जो यहाँ पे कायोन पॉजिटिव है, इसके लिए I three की वैल्यू होती है प्लस हाफ़। और जो यहाँ पे आपका काई ज़ीरो होगा मतलब कायोन ज़ीरो होगा, उसके लिए आपकी I three की वैल्यू होगी माइनस हाफ़। बेरियन नंबर इसके लिए भी ज़ीरो और क्यू की वैल्यू यहाँ पे क्या हो गई? ज़ीरो हो गई। अब हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है? हमारा स्ट्रेंजनेस फाइंड करना है। तो इसके लिए फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? Q equal to I three plus B plus S upon two ठीक है? यहाँ पे देखिए क्यू की वैल्यू हमारे पास वन है I three की value equal to plus half plus zero plus S S S ही रहा टू। तो यहाँ से आपके लिए स्ट्रेंजनेस की वैल्यू यहाँ पे क्या निकल कर आई? वन निकल कर आई, क्योंकि ये यहाँ जाएगा माइनस होगा तो हाफ़ आ जाएगी वैल्यू और फिर ये टू से टू आपका कैंसिल हो जाएगा तो आपके एस की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे? वन आ गई। सेम इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे ये वैल्यूज पुट करते हैं तो यहाँ पे भी आपको स्ट्रेंजनेस की वैल्यू क्या निकल कर आती है? वन निकल कर आती है। अब हम देखते हैं यहाँ पे, जैसे मुझे मान लो पता है आपका जो इसके एंटी पार्टिकल्स हैं, यानी कि के नेगेटिव जो है और आपका के ज़ीरो का जो एंटी पार्टिकल्स है, इसके लिए हमारे पास स्ट्रेंजनेस की वैल्यू मुझे यहाँ पे जो है मान लीजिए पता है। तो यहाँ पे जो है स्ट्रेंजनेस की वैल्यू इसके लिए होती है आपकी माइनस वन के नेगेटिव वाले के लिए, और इसके लिए भी ये क्या होती है आपकी माइनस वन जो के ज़ीरो बार है। तो यहाँ से अगर मैं निकालने की कोशिश करती हूँ, देखिए यहाँ पे से आपका फॉर्मूला क्या होता है Q equal to I three plus B plus S upon two. मैं जो है इस तरफ़ का सॉल्व करती हूँ और देखती हूँ कि क्या ये यहाँ पर इसके चार्ज जो है हमारे बराबर आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखिए I three की वैल्यू क्या है यहाँ पे, जो के नेगेटिव होता है उसके लिए I three की वैल्यू माइनस हाफ़ हो जाती है, मतलब एंटी पार्टिकल्स के लिए यहाँ पे इसके जस्ट अपोजिट हो जाती है, ये करके ध्यान रख सकते हैं। बेरियन नंबर यहाँ पे सिंपल ज़ीरो हो गया, ये मैंने बताया आपके माइनस वन हो गई, ये हो गया आपका टू, तो माइनस हाफ़ प्लस ये आएगा आपका माइनस हाफ़, तो टोटल क्या आ गया, माइनस माइनस आ गया और हाफ़ हाफ़ करके ये वन आ गया। तो यहाँ पे क्या आया आपका चार्ज कितना है, माइनस वन। क्या इस पे चार्ज माइनस वन है? हाँ, यहाँ पे चार्ज क्या है, माइनस वन है। यहाँ पे के ज़ीरो बारह, यहाँ पे चार्ज यहाँ पे टोटल जो है ज़ीरो ही है। अब यहाँ पे से आप निकालना चाहें तो इसे कर सकते हैं। I three की वैल्यू यहाँ पर के लिए यहाँ माइनस हाफ़ थी तो इसके ऑफकोर्स इसका क्या है, ये एंटी पार्टिकल है तो इसके लिए क्या हो जाएगी, प्लस हाफ़ हो जाएगी, plus zero minus one upon two, ठीक है, प्लस हाफ़ और ये यहाँ से माइनस हाफ़ आएगा तो क्या आ गई वैल्यू, ज़ीरो आ गई, तो इसके लिए भी ये वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो आ गई। तो इस तरीके से हम लोग ये जो है गेलमान निशिजिमा रिलेशन है।
अब यहाँ पे क्या है, जो B plus S है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, Y लिख सकते हैं। तो हमारा क्या आया, Q equal to I three plus Y upon two. ये Y यहाँ पे क्या कहलाता है, यही हमारा यहाँ पे कहलाता है हाइपर चार्ज, यानी कि Y equal to B plus S is called hyper charge. उसके बाद हमारा जो हाइड्रॉन्स होते हैं, वो हाइड्रॉन्स क्या होते हैं, हमारे अलग अलग क्वार्क पार्टिकल से मिलकर बने हुए होते हैं। जैसे आपका charm quark, up quark, down quark. तो आगे जाके डिस्कवरी हुई आपकी चार्म, टॉप और बॉटम क्वार्क की, इस तरीके के फ्लेवर्स की, मतलब क्वार्क्स के अलग अलग फ्लेवर्स होते हैं। तो उस वजह से हमने जो है यहाँ पे हाइपर चार्ज के फॉर्मूले में थोड़ा हमें यहाँ पे चेंज करना पड़ा, ताकि इसके लिए भी ये रिलेशन क्या हो जाए, सेटिस्फाई हो जाए। तो वहाँ पे आपका y इक्वल टू क्या निकल कर आया, b plus S, ये तो ऑलरेडी था, plus C plus B dash plus T. B baryon number है सिंपल, S जो है यहाँ पे स्ट्रेंजनेस नंबर है, अभी ऊपर बात कर ली थी। C यहाँ पे जो है वो है चार्म नंबर, बी डैश यहाँ पे है बॉटम बॉटमनेस नंबर और टी यहाँ पे क्या है आपका टॉपनेस नंबर। तो अगर मैं y इक्वल टू दिस रखती हूँ तो यहाँ पे हमारा Gell Mann nishijima रिलेशन क्या हो जाता है, Q equal to I three plus B plus S plus C plus B dash T plus T upon two. तो यहाँ पे आपका क्या आ गया, Q equal to I three plus Y upon two. तो यहाँ से अगर आप y की वैल्यू निकालना चाहते हैं, यानी कि हाइपर चार्ज की वैल्यू देखना चाहते हैं, वो क्या निकल कर आती है, two Q minus I three. ठीक है, तो अब आपके पता है कि चार्ज अगर एंटीपार्टिकल्स का हम चार्ज देते हैं तो एंटीपार्टिकल्स का चार्ज क्या हो सकता है, अगर आप पॉजिटिव एंटी पॉजिटिव के लिए एंटीपार्टिकल देखते हैं तो उसका वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव की आएगी, क्योंकि पॉजिटिव का एंटीपार्टिकल नेगेटिव होगा। और अगर आप कोई न्यूट्रल पार्टिकल देखते हैं उसके लिए एंटीपार्टिकल देखते हैं तो उसके लिए वैल्यू क्या आ सकती है, उसकी जीरो आ सकती है। तो इसी से हमने यहाँ पे बोला कि जो y है यहाँ पे हाइपर चार्ज है, इस पर डिपेंड करता है, तो इसलिए आपका क्या हो सकता है, हाइपर चार्ज की वैल्यू एंटी पार्टिकल्स के लिए, मतलब आपने पार्टिकल्स के लिए निकाला, उसकी वैल्यू कुछ पॉजिटिव या फिर जीरो आ गई। तो उसी तरीके से अगर हाइपर चार्ज की वैल्यू भी हमारी क्या आएगी, या तो आपका पॉजिटिव है तो उसका जस्ट अपोजिट नेगेटिव आ सकती है, मतलब अपोजिट होगी साइन में, दूसरा या फिर वो क्या आ सकती है यहाँ पे जीरो आ सकती है, क्योंकि वो चार्ज के ऊपर डिपेंड करेगी। यहाँ पे क्या है, as value of charge is numerically equal but opposite in sign for antiparticles, so antiparticles hypercharge will be numerically equal. Numerically तो इक्वल होगी, जैसे मान लीजिए आपका कहीं पे माइनस टू आया, ठीक है, चार्ज, तो उसका एंटीपार्टिकल क्या होगा, प्लस का टू होगा। इसी तरीके से अगर आपके हाइपर चार्ज की वैल्यू माइनस टू आ रही है तो उसके एंटीपार्टिकल का हाइपर चार्ज देखेंगे तो उसकी वैल्यू क्या आनी चाहिए आपकी, प्लस का टू आनी चाहिए। तो वो क्या कह रहा है, so antiparticles hypercharge will be numerically equal in magnitude but opposite in sign. और अगर न्यूट्रल की बात कर रहे हैं तो वो जीरो भी हो सकती है, ठीक है। All two I plus one members of given isospin multiples have same value of hypercharge. Two I plus one value जैसे हमने यहाँ पे आइसोस्पिन निकाली थी तो उसमें हम क्या ले रहे थे, जैसे ट्रिपलेट है तो two I plus one equal to three या टू आई हो जाएगा, और डबलेट है तो two I plus one equal to two. तो उन सब के लिए जो भी आपके मेंबर्स होंगे, जैसे यहाँ पर हमारा, एक मिनट में दिखाती हूँ आपको, ये है, जैसे यहाँ पे ये क्या है आपके, ये ट्रिपलेट है, ठीक है, ये डबलेट है। तो इन सब के लिए आपकी जो hypercharge की वैल्यू निकल कर आएगी वो वैल्यू क्या आएगी आपकी, सेम निकल कर आएगी। इसी तरीके से न्यूक्लियॉन्स है आपका, ये क्या है आपका जब डबलेट है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूक्लियॉन्स के अंदर ही आता है, कभी-कभी इन्हें अलग लिख देते हैं लेकिन ये दोनों लिखा एक ही जाता है। तो इसके लिए भी अगर आप hypercharge की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या आएगी आपकी, सेम ही आएगी। इसे वेरीफाई करके भी देख लेते हैं। जैसे हम बात करते हैं आपके कायोन्स के लिए, ठीक है, कायोन्स के लिए आपकी वैल्यू बी की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, एस की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो आप कोई भी कायोन्स के लिए निकालेंगे उसके लिए बी की वैल्यू हमेशा जीरो रहेगी और एस की वैल्यू हमेशा क्या रहेगी, वन रहेगी। तो कायोन्स चाहे काई पॉजिटिव हो और चाहे आपका क्या हो, काई ज़ीरो हो, तो उसके लिए आपकी जो, अ, यहाँ पे वाई की वैल्यू निकल कर आएगी वो क्या निकल कर आएगी, वन निकल कर आएगी। इसी तरीके से अगर मैं पायोन्स की बात करूँ तो वहाँ पे क्या होता है, आपकी बी की वैल्यू जीरो होती है क्योंकि ये तो क्या है आपकी मीसोन्स है, और, अ, जो आपके यहाँ पर स्ट्रेंजनेस होती है इसकी वैल्यू भी क्या होती है यहाँ पे जीरो होती है। तो इसके लिए भी आपकी वाई की वैल्यू क्या निकल कर आई, जीरो निकल कर आई। अगर मैं सिग्मा की बात करूँ, सिग्मा ट्रिपलेट होता है, यहाँ पे क्या है आपका sigma plus sigma zero sigma minus, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो बी की वैल्यू यहाँ पे होगी वन क्योंकि ये तो बेक्योन ही है, और जो यहाँ पे आपका स्ट्रेंजनेस है इसकी वैल्यू होती है माइनस वन। तो इसके लिए भी अगर आप वाई की वैल्यू देखते हैं तो ये क्या आती है one minus one equal to ये क्या निकल कर आई आपकी जीरो ही निकल कर आई। तो इस तरीके से हम इसे क्या कर सकते हैं, वेरीफाई भी यहाँ पे हम इसे कर सकते हैं। तो ये बात हो गई हमारे Gell Mann nishijima relation, और साथ ही साथ हमने इसमें क्या देख लिया आपका hypercharge के ऊपर भी डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टॉपिक के संग, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।